क्या आपको पता है, आज से सात साल पहले 2015 में इंडिया से एक फ़िल्म को ऑस्कर वालों ने खुद सिलेक्ट किया था। नहीं जानते ना? फ़िल्म का नाम था रंगी तिरंगा, खतरनाक मिस्ट्री फ़िल्म जिसके सस्पेंस ने फ़िल्म देखने वाले हर इंसान को लिटरली पागल कर दिया था। कोई बात नहीं, अगर आपने उसको नहीं देखा यूट्यूब पे एकदम फ्री मिल जाएगी, वो भी हिंदी में। आज इस वीडियो के बाद तुरंत देख लेना। और ये चेहरा जो आपने देखा, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा ना? अब उसी चेहरे की कहानी बताने के लिए सेम डायरेक्टर ने दूसरी फ़िल्म बनाई है। विक्रांत रोना, इसको लोग कंपेयर कर रहे हैं बाकी पैन इंडिया मूवीज़ जैसे के जी एफ़ are are Pushpa के साथ। जी नहीं, विक्रांत रोना अलग टाइप का सिनेमा है, जिसमें सिर्फ़ आँखों को सेटिस्फेक्शन नहीं, दिमाग का एग्ज़ाम भी लिया जाएगा। कहानी एक डरावने से गाँव की है, जिसके जंगल में एक ब्रह्म राक्षस रहता है, जो छोटे बच्चों का शिकार करता है। टोटल सोलह बच्चों की लाश मिली है और हर मर्डर में सिर्फ़ एक चीज़ कॉमन है, चेहरे पे ये अजीब सी पेंटिंग। वैसे ये ब्रह्म राक्षस कहाँ रहता है, हर कोई जानता है, फिर भी ये पकड़ा क्यों नहीं गया, यही सोच रहे हैं, क्योंकि उसके भूतिया घर में कल ही गाँव के सबसे सीनियर ऑफिसर की लाश मिली थी और उसके शरीर से गर्दन गायब थी। लेकिन जब इंसान हार गया, तब शैतान का मुकाबला करने गाँव में एक दूसरा शैतान आता है। विक्रांत रोना नौकरी तो ये पुलिस की करते हैं, लेकिन दिमाग राक्षस से भी खतरनाक है। बट कहानी में असली ट्विस्ट तब आता है जब अपना हीरो खुद विलन के गेटअप में आ जाता है। वही पेंटिंग जो हर मरने वाले बच्चे के चेहरे पे थी, आज वो खुद विक्रांत रोना के चेहरे पे है। तो ये शिकारी है या शिकार? इंस्पेक्टर साहब की गर्दन कहीं गायब तो नहीं होने वाली, या फिर ये खुद दूसरों की गर्दन उड़ाने वाले ब्रह्म राक्षस हैं? इल्यूजन समझते हो आप, आँखों का धोखा, जिसमें क्या सच है, क्या झूठ पकड़ना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होता है, ये कहानी भी एक इल्यूजन जैसी है। फ़िल्म की ताकत है स्टोरी टेलिंग, जिसको एक जंगल के बीच में बिठाकर आपको सुनाया जाता है। वैसे जंगल में डाले गए स्पेशल इफेक्ट्स कमाल के हैं, हर तरफ़ अंधेरा ही अंधेरा। सिनेमेटोग्राफी काफ़ी डार्क है, लेकिन दिमाग को फंसाने के लिए एकदम परफेक्ट। सच सुनने में झूठ जैसा लगता है और झूठ इतना सच्चा जिस पर शक करने में पाप जैसा लगे। कहानी है बड़ी मज़ेदार और चालाक, जिसको आप बीच में छोड़कर बिल्कुल नहीं जा सकते। सस्पेंस आपको फ़िल्म की एंडिंग जानने के लिए मजबूर कर देगा। प्लस कहानी को हीरो अपने इशारों पे चला रहा है या फिर एक विलन खुद को हीरो की तरह प्रेजेंट करके ऑडियंस के दिमाग से खेल रहा है, ये कॉन्सेप्ट भी कमाल का है। और हाँ, एक चीज़ ध्यान से सुन लीजिए, फ़िल्म में सिर्फ़ मिस्ट्री और थ्रिल नहीं है, इसमें हॉरर भी है, वो भी जंप स्केयर्स वाला। कहीं से भी बिना बताए, बिना वार्निंग दिए अचानक से हंसती खेलती कहानी भूतिया बन जाती है, तो उसके लिए दिल को स्ट्रॉन्ग रखिएगा। kichchasudeep जो फ़िल्म को लीड कर रहे हैं, उनको डायरेक्टर ने एज हीरो एंड विलन दोनों तरीके से कहानी में फिट कर दिया है। उनके अराउंड बजने वाला म्यूज़िक या फिर उनके पास में पड़ा हुआ पर्दा, और सबसे शॉकिंग मरने वाले इंसान की आखिरी मुलाकात हर बार इनके साथ होना। फ़िल्म में इल्यूजन किसने बनाया? kichchasudeep ने। ये खुद इस कहानी का सरप्राइज़ फैक्टर है। देखो, झूठ नहीं बोलूँगी, विक्रांत रोना एक मास्टरपीस फ़िल्म नहीं है, लेकिन कुछ नया ट्राई करने की कोशिश ज़रूर की गई है। ओरिजिनल एक्सपेरिमेंटल सिनेमा। बॉलीवुड की तरह रीमेक पर रीमेक पिटने के बाद फिर से एक नई रीमेक के साथ वापस लौटना, ये घटिया काम यहाँ नहीं किया गया। बॉलीवुड अगर ऐसी फ़िल्म बनाता तो पता नहीं हिंदी सिनेमा कहाँ पहुँच जाता। वैसे बॉलीवुड से याद आया, जैकलिन भी है इस फ़िल्म में और वही कर रही है जिस काम में मैडम एक्सपर्ट हैं, डांस, और इनके इशारे पे खुद विक्रांत रोना नाच रहे हैं। लास्ट में बस एक एडवाइस दूँगी, अगर इस फ़िल्म को आप पूरी तरह फील करके एंजॉय करना चाहते हो तो पहले रंगी तिरंगा एक बार जरूर देख लेना, तभी इस फ़िल्म का क्लाइमेक्स आपको ज्यादा सेटिस्फेक्शन देगा।
मेरी तरफ से Vikranta Rona को पांच में से साढ़े तीन स्टार्स। पहला तो सस्पेंस मिस्ट्री जो एंड तक पकड़ के रखेगी, दूसरा कहानी बताने का तरीका, तीसरा हीरो या विलन, ये कमाल का कॉन्सेप्ट, और आधा फिल्म का क्लाइमैक्स जो विजुअली आपके होश उड़ा देगा। नेगेटिव्स में एक स्टार फिल्म की लंबी ड्यूरेशन जिसके जिम्मेदार लंबे लंबे गाने हैं जिनकी जरूरत बिल्कुल नहीं थी, और आधा स्टार कहानी में छोड़े गए कुछ सवाल जो इसको इलॉजिकल बनाते हैं। छोटे छोटे सबप्लॉट्स और होते तो फिल्म बिलीवेबल लगती। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.